जी हाँ, देखिए यह पूरा मामला मुंबई पुलिस को काफी एम्बैरेसिंग सिचुएशन में लाकर खड़ा कर देता है। अब होम मिनिस्टर का जिस तरीके से अब रवैया रहा, ड्रग्स पर जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब नहीं दिया। ये किस तरफ आखिर इशारा करता है, इसे क्या समझा जाए? ऑपोजिशन डे वन से कह रहा है कि जो होम मिनिस्टर हैं वो तो मानो मुंबई पुलिस के पीआरओ बन गए थे। मुंबई पुलिस पर दबाव डाला गया कि इसके बारे में जो जानकारी है उसको सामने ना लाया जाए, क्योंकि उसके पीछे कारण यह था कि महाराष्ट्र सरकार में एक नेता है जिनका इस पूरे केस में इन्वॉल्वमेंट रहा है और उनको छुपाने की, बचाने की कोशिश करी जा रही है। हालांकि सरकार की तरफ से यह कहा गया कि यह बहुत ही छोटे लेवल की पॉलिटिक्स करी जा रही है, लेकिन आज के दिन भी ऑपोजिशन जो है वो रिलेंट करने का नाम नहीं ले रही और कह रही है ये मामला इतना आसान नहीं है, सरकार का इसमें बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट है और सरकार ने जो मुंबई पुलिस को दबाया, उनको जानकारी साझा नहीं करने दी, यही वजह है जिसकी वजह से आज मुंबई पुलिस को इस तरीके से सब जगह एम्बैरेसमेंट झेलना पड़ रहा है। तो आज का महत्वपूर्ण डेवलपमेंट रोहित तो यही है कि जब अनिल देशमुख से सवाल किया गया ड्रग एंगल पर तो उन्होंने जवाब नहीं दिया। अब ये क्या कहता है, ये काफी चीजें छोड़ जाता है। जैसा कि ऑपोजिशन कहता आया है, प्रेशर बनाया गया बार बार मुंबई पुलिस को, मुंबई पुलिस सक्षम है, उसके पास तमाम जानकारियां थी, लेकिन सरकार ने जानकारियों को साझा करने से इनकार कर दिया क्योंकि उसके पीछे यही कारण था कोई किसी नेता को बचाना चाह रहे थे। यहां का डेवलपमेंट मैं आपको बता देना चाहता हूं, कुछ देर पहले NCB के अधिकारियों से मेरी थोड़ी सी बातचीत हुई थी, ज्यादा जानकारी तो नहीं दे रहे हैं, लेकिन उनका कहना यह जरूर है कि एक के बाद एक उनके पास कई नाम सामने आ रहे हैं। ड्रग पेडलर्स की उम्र चाहे 21, 22, 23 साल क्यों ना हो, लेकिन वो जो जानकारी इस वक्त दे रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। किसके बीहेस्ट पर यह हो रहा था, ये ड्रग्स फॉरेन लैंड से या देश के अन्य हिस्सों से मुंबई में कैसे आ रही थी, उसके बाद ये कहां कहां जा रही थी, बॉलीवुड के ए लिस्टर्स जो हाई प्रोफाइल पीपल हैं जो पार्टीज में जाते हैं वो क्या मॉडस ऑपरेंडाई ऑपरेट करते थे जिसके जरिए उन तक ड्रग्स पहुंचाई जा रही थी। तो ये खेल सिर्फ showik chakraborty, samuel मिरांडा और रिया चक्रवर्ती तक सीमित नहीं है। ड्रग पेडलर्स ने अब नाम बताए हैं बॉलीवुड के ए लिस्टर्स के लिए, यानी अब NCB के लिए बड़ा चैलेंज हो गया है।
ठीक,
क्या वो इतनी हिम्मत जुटा पाएगा कि वो उन ए लिस्टर्स तक अपना हाथ रखे? क्योंकि बॉलीवुड सर्कल्स में पार्टीज होती हैं, ड्रग पार्टीज होती हैं, मुंबई की सड़कों में ड्रग खुलेआम बिक जाता है, ये तो सभी को पता था।
हम्म,
क्या इस बार का घटनाक्रम कुछ अलग होगा? NCB क्या कुछ ऐसा करेगी जो पहले उसने कभी नहीं किया?
ठीक है पंकज, बिल्कुल वापस आएंगे।
ये तो देखने वाली बात है।
अनिल देशमुख का बयान सुने, उसके पहले आशुतोष के पास और जानकारी आ रही है, बताइए आशुतोष।
तो जैसे पल पल की सुनवाई पर हमारी नजर है रोहित, तमाम दर्शकों को हम जानकारी दे रहे हैं कि कैसे आज अदालत में जो दिन NCB ने दो अभियुक्तों की आ, पेशी की है, रिमांड मांगी है, उसमें दूसरी अपडेट ये है narcotics control bureau ने जो सीआई।
तो इस समय की बड़ी खबर एक, एक और आ रही है आशुतोष, अपने दर्शकों को हम पहले बता दें कि NCB narcotics control bureau वो रिया चक्रवर्ती से कल पूछताछ कर सकती है। रिया चक्रवर्ती को आज समन भेजा जा सकता है।
कल रिया चक्रवर्ती के भाई शौविक चक्रवर्ती को गिरफ्तार कर लिया गया है। रिया और शौविक की व्हाट्सएप चैट के जरिए ही यह पूरा मामला खुला, जिसके बाद शौविक और सैमुअल मिरांडा को लेकर सीबीआई ने कुछ छापे, narcotics control bureau ने कुछ छापेमारियां की और जिसके बाद कल शाम को showik chakraborty को गिरफ्तार किया गया था। और अब जो संकेत आ रहे हैं उसके मुताबिक NCB कल रिया से पूछताछ कर सकती है। शौविक गिरफ्तार हुआ, क्या रिया की भी गिरफ्तारी होगी? ड्रग्स कनेक्शन को लेकर क्या रिया को narcotics control bureau गिरफ्तार करेगा? पूछताछ करने के बाद इस पर सबकी नजर रहेगी। उसके पहले अदालत में इस समय क्या चल रहा है आशुतोष बताने, बताइए आशुतोष, क्या अपडेट आपके पास आ रहा है?
देखिए, जैसे ही ये जिक्र आया है कि NCB कल पूछताछ करेगी, ये मान के चलिए रोहित की रिया चक्रवर्ती की गिरफ्तारी तय है। आज नहीं कल, समय लग जाए दो दिन, लेकिन वो होना तय है, क्योंकि व्हाट्सएप चैट जो मिला वो वो एविडेंस है और वही एविडेंस narcotics control bureau ने यहाँ किला कोर्ट में रखा, मेरे ठीक पीछे जहां पर मजिस्ट्रेट सुनवाई कर रहे हैं। और मैं आपको बताऊं, हमारी सहयोगी विद्या जो अंदर से जानकारियां भेज रहे हैं उसके मुताबिक NCB ने रिमांड कॉपी आगे रखते हुए ये कहा है कि पूरे ड्रग सिंडिकेट को जांचना जरूरी है, कहां से कहां तक चल रहा है। और जैसे कि हम लगातार अपडेट कर रहे हैं कि अब narcotics control bureau चाहती है कि इसमें आगे तक पहुंच बनाए और उसी के लिए कहा गया है कि आगे जांच जरूरी है, कस्टोडियल इंटरोगेशन करनी और इसीलिए सैमुअल और शौविक को कन्फ्रंट करना है उन अभियुक्तों के साथ जिनकी गिरफ्तारी पहले हुई। आपको बता दें कि बदित और जैद उन्होंने सेशंस कोर्ट में याचिका भी लगा दी है और उसके लिए NCB को समन भी भेजा गया कोर्ट की ओर से, दो बजे उस पर सुनवाई है। तो अब NCB चाहती है कि इन दो अभियुक्तों को पुराने गिरफ्तार हुए अभियुक्तों के साथ बैठा के आमने सामने कन्फ्रंटेशन किया जाए, कस्टोडियल इंटरोगेशन हो, ताकि तार आगे जोड़े जा सके और जो बाकी के अभियुक्त हैं जो फिलहाल गिरफ्त से दूर हैं उन्हें भी गिरफ्तार किया जा सके। रोहित।
बिल्कुल, और मुनीष पांडे भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जो लगातार अपडेट कर रहे हैं। NCB कल रिया से पूछताछ कर सकती है, समन भेजा जा सकता है आज रिया चक्रवर्ती को। और मुनीष, आशुतोष कह रहे हैं कि आज नहीं तो कल, नहीं तो दो दिन बाद, लेकिन रिया की गिरफ्तारी भी इस मामले में तय दिख रही है।
जी बिल्कुल रोहित, और सुबह Aaj Tak ने ये खबर ब्रेक की थी कि आखिरकार क्या ग्राउंड होंगे जो क्राइम इंफॉर्मेशन रिपोर्ट NCB ने रिया चक्रवर्ती के खिलाफ बनाए हैं। उसमें उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि न सिर्फ ये कंजम्पशन का मामला है बल्कि ड्रग्स के ट्रांसपोर्टेशन का, ड्रग्स की पेडलिंग का और ड्रग्स के सप्लाई का है। यानी कि उनके ऊपर सिर्फ ना सिर्फ ड्रग कंज्यूम करने का आरोप narcotics control bureau ने लगाया है, बल्कि यह भी आरोप लगाया है कि वो ड्रग्स की खरीद फरोख्त करती थी, जो अपने आप में बेहद संगीन हो जाता है। और बेहद मुमकिन है कि कल सुबह रिया चक्रवर्ती को NCB के दफ्तर में बुलाया जाएगा, शाम तक पूछताछ होगी और जो ग्राउंड showik chakraborty के लिए था जिस ग्राउंड्स पर showik chakraborty की गिरफ्तारी हुई थी उन्हीं ग्राउंड्स पर रिया चक्रवर्ती की गिरफ्तारी भी हो सकती है। दूसरा इसमें सबसे अहम है जी, देखिए इसमें अनिल देशमुख का जो बयान आया है, जो अभी तक ड्रग्स को लेकर बातचीत हुई है, ये जांच कोई रॉकेट साइंस नहीं था। ED ने रिया चक्रवर्ती को पूछताछ के लिए बुलाया, उनके फोन की डेटा लिया और उसमें ड्रग्स की बात सामने आ गई। मुंबई पुलिस दो बार रिया चक्रवर्ती से पूछताछ करती है, लेकिन कभी भी उन्होंने फोन का डेटा नहीं लिया, उसको एनालाइज नहीं किया, नहीं तो ये तथ्य और सबूत मुंबई पुलिस को भी मिल सकते थे। लेकिन अब सवाल यही खड़े होंगे कि जिन 20, 22, 23, 24 साल के शख्स को NCB ने गिरफ्तार किया हुआ है, ED के उस एविडेंस के देने के बाद उसको मुंबई पुलिस ने क्यों नहीं खंगाला? क्या उन्होंने कभी सोचा नहीं कि रिया चक्रवर्ती इसमें संदेह में आ सकती हैं? ये सारे सवाल मुंबई पुलिस के खिलाफ खड़े हो रहे हैं, क्योंकि जब बिहार पुलिस भी यहाँ पर पहुंची थी तो आरोप लगे थे बिहार पुलिस से जांच, बिहार पुलिस को जांच में सहयोग नहीं कर रही थी मुंबई पुलिस।
हम्म
जब सीबीआई ने दरख्वास्त की कि उन्हें जांच करने दिया जाए, तब भी सीबीआई के इस दरख्वास्त को महाराष्ट्र सरकार ने कहा था कि सीबीआई को जांच करने की जरूरत नहीं है।
जी। तो
लेकिन अब जब सीबीआई NCB जांच कर रही है तो जो परतें खुल रही हैं, कहीं ना कहीं मुंबई पुलिस भी सवालों के घेरे में आ रही है।
तो पंकज उपाध्याय, क्या मुंबई की पुलिस जानबूझकर बैठ गई थी पैंसठ दिन तक इस जांच के ऊपर? क्या मुंबई की पुलिस ड्रग्स कनेक्शन सूंघ नहीं पाई थी इस पूरे मामले में, या फिर मुंबई की पुलिस ने पहले पंद्रह मिनट में तय कर लिया था कि यह आत्महत्या ही है, या उनके ऊपर दबाव था कि इसको आत्महत्या साबित करना है?
देखिए, ग्राउंड जीरो के फैक्ट्स तो ये हैं कि करीब छप्पन लोगों के स्टेटमेंट्स मुंबई पुलिस ने इस पूरे मामले के ऊपर लिए थे। मौका वारदात पे मुंबई पुलिस पहुंची थी, तमाम वीडियोग्राफिक एविडेंस उन्होंने अपने पास रख लिए थे, फोटोग्राफ्स भी उन्होंने अपने पास रख लिए थे, तमाम लोगों से जानकारियां ले ली थी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी देख ली थी, एफएसएल की रिपोर्ट भी देख ली थी और उसके बाद उन्होंने ये कंक्लूड किया था कि इसमें प्राइमा फेसी ही कोई फाउल प्ले तो नजर नहीं आता है। तो अब जबकि मुंबई पुलिस को स्कॉटलैंड यार्ड से कंपेयर करने की बात सरकार बार बार कहती है और ऑपोजिशन भी कहती है कि जब इफिशिएंसी की बात करें तो Mumbai police is second to none. ऐसे में बड़ा सवाल तो खड़ा हो ही रहा है, जो ड्रग एंगल, इतना बड़ा एंगल जो सामने आ गया है, क्या उसका पता मुंबई पुलिस को नहीं था? ऐसे में गृह मंत्री अनिल देशमुख जब इस सवाल का जवाब नहीं देते तो वो भी अपने आप में एक बड़ी कहानी कहता है। ऑपोजिशन डे वन से कह रही है जिस बात का खुलासा, जिस बात की जानकारी, इन्वेस्टिगेशन की जानकारी पल पल मुंबई पुलिस को देनी चाहिए थी, ऐसा नहीं हुआ। उसके बजाय होम मिनिस्टर मानो मुंबई पुलिस के पीआरओ बन गए थे और किसी भी जानकारी को उन्होंने बाहर नहीं आने दिया। तो ये बहुत ही एक चिंताजनक और कंट्रोवर्शियल मामला बनता जा रहा है। इसके ऊपर शायद सरकार आके अपनी सफाई दे या मुंबई पुलिस इस बारे में सफाई दे, इस बारे में आखिर मुंबई पुलिस का क्या रुख है या उनको पता ही नहीं था, ये कहना इस वक्त बड़ा मुश्किल है। लेकिन ऑपोजिशन के पास मानो अब एक और मौका आ गया है सरकार पे, जिससे वो निशाना साध रही है। जी।